भाई सब एक लाइन जो मैंने पहले भी कही थी आज भी कहना चाहूंगा कि सोनु निगम की रेंज और डॉक्टर स्ट्रेंज की कोई लिमिट नहीं है स्पाइडर मैन नो वे होम के बाद सब के दिमाग में यही सवाल था कि माडवल अपने जोले से आकिर क्या आफत निकालेगा लेकिन वो कहते हैं ना कि गला खडाब हो तो गारगर कर लो और इंटेटेंडमेंट चाहिए तो माडवल कर लो नमस्ते मैं बहुआ बहुआ भई यह लाइन तुम पहले भी बोल चुके हो है की नहीं पहले बोल चुके हो तो क्या बात गलत हो गई है क्या अच्छा यह वाली भी तुम पहले बोल चुका है अरे वाई साथ तो क्या बात हो गया कमाल आदमी हो वैसे गलत का मालूम नहीं लेकिन उन लोगों के कान जरूर खड़े हो गये जो ये कहते थे कि आइडन मैन के मढने के बाद मारवल क्या ही दिखा सकता है वैसा भी है मारवल है केविन फाई की वो आदमी है जिसको चूडन पकड़ा दो न तो चाट के मसाले के डब्बे में फैक करके बेच देगा किसी को मालूम भी नहीं पड़ेगा इस आदमी ने अकेले इतना माल चाप दिया है कि कई देशों की जीडिपी इतनी नहीं होती मलब लोगों को पैसे की कमी होती है लेकिन पैसों को केविन फाई की कमी लगती है डॉक्टर स्टेंज के ट्रेलर में तुमने देखा ही होगा कि यह आदमी क्या क्या कर सकता है सैम रियामी जब कोई फिल्म बनाते तो फिल्म नहीं होती है कि एक्स्पिरेंस होता है चाहे विजुल्स हो, हॉरर एलिमेंट्स हो फिल्म अपने विजुल्स के तुरू आपको कई चीज़ें बताने की कोशिश करेगी इसके बाद स्क्रीन पर कई सारे मॉन्स्टर्स दिखाई देते हो सकता उनका कुछ नाम भी हो, अपने को वह मालूम नहीं है इसलिए उनको अभी के लिए मॉन्स्टर्स ही बुलाते है मॉन्स्टर्स से आदा है कि इसमें एक दैनासोर के टाइम का सीन भी है यानि सैम रियामी पूरे मूर में है, हम कोई वो दिखाने के लिए जो हमने सोचा भी नहीं है इल्युमिनाइटी ग्रूप के साथ-साथ इसमें मोडो भी नज़र आता है जो स्टेंज को माफी देने के मूर में एक दिम नहीं है वांडा भी स्टेंज को टॉंट मारते हुए कहती है कि तुमने इतना रायता फैलाया है तो कुछ नहीं मैंने चड़ा सा रियाल्टी को छेर दिया तो आपता गई ये सुनता ही मेरे को मालूम पढ़ गया कि ये बंदी आतंक मचाने वाली है वांडा विजन में हमने देखा ही है कि अगर ही अपने पड़ा जाए तो लोग एक दूसरे के कुड़ते फारते नज़र आएंगे कुड़ता तो हमने बोला है फार तो कुछ और भी चीज सकती है टिकेट के लिए इतनी मारा मारी होगी कि नोवे होम भी फेल हो सकता है देश में नौकरी के बाद इसके टिकेट की ही डिमांड सबसे आदा रहेगी एक बात और नोवे होम में इतने मेजर लीक्स हुए लेकिन डॉक्टर स्टेंज बनके तयार भी हो गया कोई लीक नहीं हुआ इसका मतलब समझे दाया लेकिन देखके अच्छा लगा बोनस भी पाओगे वेल आखिर में मुझे ऐसा क्यों लगता है कि ये फिल्म 50 मिलेन यूट्यूब व्यूज ही नहीं बलकि नोवे होम का रेकॉर्ड भी तोड़ सकती है तो जब इतना सब कुछ आएगा तो हम आपको ये भी बताएगा कि आखिर में फिल्म के ट्रेलर में कैसे DC के लिए मुझकिलें खड़ी कर दी है तो वाइस सब सूपर बोल का टाइम था सब एक्सपेक कर रहे थे कि Marvel और DC का साड़ा कॉंटेंट यहां मिलेगा लेकिन तभी ये मालूम पड़ा कि डॉक्टर स्टेंज का ट्रेलर भी आने वाला है अब देखो यार ये फिल्म Marvel के 10 सालों का ही नहीं बल्कि जब MCU एक्जिस्ट भी नहीं करता था तब का नीचोड है इसलिए इसमें वो सब नजर आने वाले हैं पहले नहीं दिखाई दिये ते वो चीजें हैं जो इस फिल्म को इतनी बड़ी बना देती हैं कि बाकी सारी फिल्में छोड़ी नजर आने लगती है यही वज़य है कि DC का कोई भी कॉंटेंट खासकर Black Adam का ट्रेलर रिलीज नहीं किया गया यानि डॉक्टर स्ट्रेज ने इस टाइम आफ़त मचा रखी है वैसे आफ़त आप भी मचा सकते हो कैसे प्रोबो पर प्रेडिक करके अपना ओपीनियन देखे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे है प्रोबो इंस्टॉल करो और यह बताओ कि क्या यह फिल्म का ट्रेलर 50 मिलिन यूट्यूब व्यूज कर पाएगा वो भी फेवरुरी के एंड तक क्या लगते है आपको चैनल भी जरू सब्सक्राइब करना फेस्बूक पी देगे तो पेज को लाइक करना बेल आइकन जरू दाबरा थैंक यू फर वाचिंग बाई बाई टेक केट जहीन